अगर आप भी अपने बैली फैट से और साइड फैट से बहुत जादा परेशान है यानि कि आपका पेट भी निकला है और कमर पर भी यहां पर भी चर्वी जमा हो गई है तो आज का ये जो वीडियो है इसको आप पूरा जरूर देखिए क्योंकि इसमें मैं आपको कुछ ऐस अगर आप अच्छे से फोलो कर लेंगे जैसे जैसे मैं आपको बताने वाले हूं इस तरीके से है तो बहुत तेजी से आपका पेट भी कम हो जाएगा और आपकी कमर की चर्वी बिल्कुल कत्म हो जाएगी यह इतनी ज्यादा आसान एक्सेसाइज कि इनको हर कोई कर सकता है किसी को भी इन एक्सेसाइज को करते समय कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी तो जो लोग यह कमेंट्स करते हैं कि हमारे में गुटनों में दर्द रहता है हमारा फैट जादा है वजन जादा है या पिर हम हैवी हैवी एक्सेसाइज नहीं कर सकते हैं तो यह एक्सेसाइज प अगर आपको यह फ़संद आए चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हैं तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि यहां पर इस तरीके से अपने पैरों को ओपन कर लेंगे जितना आप अपने हिसाब का एक हैट मेरे साथ लगा कर देख सकते हैं ताकि आपको यह समझ में आ जाए कि हां यह एक्सेसाइज आपके किस हिसे पर सबसे ज्यादा टार्केट कर रही है और पहले दिन से ही आपको अन अक्सेसाइज के रजशिस्दमिलना हो जाए तो चाहें तो आप कर सकते हैं सबसे पहले अक्सेसाइज इस तरीके से हम बैठ गए अब दोनों हाथ को हम सामने की तरफ रख देंगे सीधा सा अब धीरे दीरे एक हाथ को उठाएंगे और हल का साइड की तरफ मूब करेंगे और साइड वाला जो पैर है उसकी जो अंगलिया है यानि कि पैर का पंजा है इसको हम तच करने की कोशिश करेंगे फिर इस हाथ को रख देंगे फिर इसी तरीके से हम अपना दूसरा हाथ उठाएंगे और साइड वाले पैर से तच करने की कोशिश करेंगे अब फ्रेंग्स इसमें हमें ध्यान क्या रखना है कि इस हाथ से हमें इस वाले पैर को टच नहीं करना ह साइड वाले हाथ से हमें साइड वाले पैर को टच करना है इससे क्या होगा कि जब आप साइड वाले पैर को टच करेंगे तो आप देखेंगे आपके यहां पर बहुत सारा खिचाव मैसूस होगा और यहां पर इस हिसे पर टार्गेट होगा तो इस तरीके से आपको करना है पटापड से मैं आपको 10 बार इसकी करके प्रेक्टिस बता देती हूं वान है टू है थ्री है फोर ध्यान करना है धीरे धीरे करना है जल्दी जल्दी बिल्कुल नहीं शिक्स शैवन एट नाइन टैन इसको हमेशा आपको इस तरीके से करना है जैसे कि आप 20, 30, 40 ताकि आपका दोनों तरफ बराबर खोपा रहा हूं ठीक है 20 से लेकर 30 बार कर सकते हैं और सैट आपको इसके 2 से लेकर 3 लगाना है अब देखते हैं आप इससे इसी तरीके से हम बैठे रहेंगे ताकि क्या है घुटने के दर्थवाले भी आर्व से करता हैं पेरों को अपर करके ही तरफ उठाइंगगय достаточно ऑर कि आप पूरा क्मर का हिस्सा है बहुत ज्यादा टार्गेट होगा और बहुत तीजी से आपकी पेट की चर्वी और कमर की चर्वी कम होने वाली है जब आप इस एक्सेसाइज को करेंगे ना तो आपको फैट बर्न होता हुगा फील होगा ठीक है तो चलिए इसकी भी हम पटापर से 10 वार सेवान एट नाइन टैन आप साइड की तरफ मूब कर सकते हैं उतना जादा ही आपको यहां पर इफेक्ट मैसूस होगा लेकिन ध्यार रखें अपने हिसाब से करना है आपको जबरदस्ती कोशिश नहीं करना है अगर आप इतना कर पा रहे हैं तो इतना करिए और अगर दिखेंड हैं ध्यार रखें हमें कभी वे एक्सराइज के साथ बिल्कुल भी जवरदस्ती नहीं करना है धीरे धीरे ही अच्छे से करने की कोशिश करना है तो इसको भी आप 20 से लेकर 30 वार कर सकते हैं अब जो हमारी नेक्स्ट एक्सराइज वह बहुत बहुत अमेजिंग है हलका सा हम अपने पेरों को मोडेंगे बहुत ज़्यादा नहीं थोड़ा सा इस तरीके से दोनों हाथ को अपने इस तरीके से सर के पीछे लगा लेंगे और अब हमें करना क्या है बस सिंपल सा साइड की तरफ मूव करना है और हलका सा अपनी नी को अपने एल्बो से तो चले करते हैं वान टू थ्री फॉर फाइब सिक्स सावान एट नाइन टैन इसको अप चाहिए तो थोड़ा सा जल्दी-जल्दी इस तरीके से कर सकते हैं अगर आप करने लगेंगे एक दिन-दो दिन तो हम थोड़ा सा आराम-आराम से करेंगे एक दिन-दो दिन की ठीक है पेट और कमर पर बहुत बहुत इफेक्ट महसूस होगा इसको थोड़ा सा ज्यादा करना है तो आपको लिए पूरा टोटल 40 टाइब अब मैं आपको बताती हूँ नेक्स्ट एक्ससाइज जो कि है बहुत बहुत खास आपके पेट के लिए और कमर के लिए दोनों पैरों को सबसे पहले थोड़ा सा हलका सा मोड़ेंगे बहुत ज्यादा नहीं थोड़ा सा सामने की तरफ रखिए और दोनों हातों को सीधा रखन और यहां पर अपने फ्लोर को टॉट करना है इस तरीके से देखिए जब आप इस तरीके से ट्रेश करेंगी तो आपके पर काफी जयादा स्ट्रेचिंग होगी यहां पर और आपके पेट पर भी काफी ज्यादा दवाव आपको महसूस होगा ठीक के तो थोड़ी सी मैं नाइन टैन ओकी रिलेक्स इसको भी आपको 20 से लेकर 30 बार करना है अब मैं आपको एक एकसाज और बताने वाली हूं जिसको मैं आपको थोड़ा सा ही जल्दी से बताऊंगे इसमें हमें क्या करना है इस तरीके से बैठ ना है अपने पैरों को आलती-पालती करके आप करते हैं सीधे आना है और फिर दूसरे हाथ को लेजाना हलका हलका स्लिप करते हुए जाए जितना आप जा सकते हैं और बाप पर पसाना है और इस एकसाज को मैं आपको पहले भी दो से लेकर तीन बार कर चुकी हूं क्योंकि यह बहुत इफेक्टिव है इसलिए आपको बा उपने में दद रहता है पेरोकूपन करके बैठेंगे 6 7 8 9 10 पूरा आपका यह और यहां से लेकर यहां तक फैट रिमूव हो जाएगा बिल्कुल आसानी से और आपको कोई भी प्रोब्लम नहीं होगी यह जो मैंने आपको इतनी सारी एक्सेसाइज बताई हैं जरूरी नहीं प्रेसे साथ करें प्रच piss bastая कर सकते हैं यह यहितु तो थी एक्सेज को आपको कर सकते हैं इसके साती अपने तो आपको अच्छी सभ्शक्रान द्याहता है तो क्लीन ड्याइट लेनी आपको एक्सेसाइज को करना है और उसके बाद मुझाचिंगे अपने चिजिल signature餐 को द पसंद आया होगा तो अगर अभी तक आपने मुझे सब्सक्राब नहीं किया था तो सब्सक्राब कर दीजिए लाइक नहीं किया था तो लाइक कर दीजिए